जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी आप सभी का फिर से स्वागत, फिर से अभिनंदन करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। बात करेंगे सावन के बचे हुए सोमवार की। लगभग लगभग आठ में से पांच सोमवार सावन के जा चुके हैं, तीन सोमवार अभी भी बाकी हैं, यानी मौका है आपके पास भोलेनाथ की कृपा पाने का, मौका है अपने बिगड़े कार्यों को बनाने का, मौका है अपने जीवन को संवारने का, मौका है अपने भविष्य को निखारने का। कुछ उपाय बताने जा रहा हूं, कर लेना। ये तीन सोमवार बचे, फिर एक साल बाद ये मौका आएगा जब दोबारा सावन का सोमवार आएगा, ये जब दोबारा सावन मास आएगा। क्या करना है? तीन सोमवार बचे, कौन कौन से बचे? चौदह अगस्त दो हज़ार तेईस अधिक मास का सोमवार पड़ेगा, सातवां सावन का सोमवार जो इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस को, और आठवां सावन का सोमवार जो अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार तेईस को पड़ने वाला है। शिव की कृपा चाहते हो तो शिवलिंग पर चावल अर्पित कर देना तीनों सोमवार को जाकर के। अक्षत होने चाहिए, खंडित चावल नहीं होना चाहिए। भोलेनाथ को प्रसन्न करना है, धन धान्य समस्याओं को खत्म करना है, कर्जे की समस्या से छुटकारा पाना है, बीमारियों को समाप्त करना है, घर के वास्तु दोषों को खत्म करना है, तो प्रत्येक सोमवार शिवलिंग का विधि विधान से पूजन करें और ग्यारह मुट्ठी कच्चे चावल पूजा में रखें। इसमें से एक मुट्ठी चावल शिवलिंग पर अर्पण कर दें और बाकी बचे हुए चावल मंदिर में या किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान कर दें। यह उपाय लगातार सात सोमवार कर लेना, शुरू अभी चौदह अगस्त को कर देना, सावन खत्म होने के बाद भी कंटिन्यू करते रहना, धन प्राप्ति होनी शुरू हो जाएगी, कर्जे खत्म हो जाएंगे, भोलेनाथ की साक्षात कृपा आप पर बरसेगी। धार्मिक मान्यताओं की माने तो सावन का सोमवार ऐसा सोमवार है कि यह दिन अपने भक्तों के सारे दुख, सारे कष्ट, सारी परेशानियां, सारी समस्याओं का निवारण कर देता है। इस दिन अपने मुख्य द्वार पर एक कार्य और कर लेना, शाम के समय सूर्य अस्त के बाद कपूर और घी का दीपक जलाकर जरूर रखें अपने घर के मुख्य द्वार पर। उससे सुख समृद्धि बढ़ेगी, खुशहाली आएगी, कर्जे की समस्या कम हो जाएगी, दुखों का जो अंबार आपके जीवन में लगा हुआ है, जो कष्टों का अंबार लगा हुआ है, वो खत्म हो जाएगा। ये करना शुरू कर देना, मां लक्ष्मी का आगमन भी इससे हो जाता है। कपूर का उपाय बहुत कारगर माना गया है, हर परेशानी से निजात दिला देगा और कभी पैसों की कमी नहीं होगी। बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को, एक बार फिर से फिर मिलेंगे। जय श्री राम।